हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने IQ3 Android में आप जोए shake to turn on flashlight setting को आपना use कैसे कर सकते हैं ठीक है और इस shake to turn on flashlight setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आपको यह video comment सबस्ते हैं सबसे पहले तो आपको अपने iPhone में सैटिंग पेज open करने सैटिंग पेज को open कर लीजे अपने iPhone में सेटिंग पेज में नीचे आना या आ है आपको यह option मिलेगा shortcut and accessibility इससे सेलेक्ट करना आपको इसे अगले पेज में आपको नीचे यह option मिलेगा smart motion इसे select करना है अब इसके अगले पेज में आपको नीचे यह option मिलेगा shake to turn on flashlight ठीक है इस option के ठीक सामने आपको यह बटन दे र Gary इस बटन को आपको tap करना है तो यह button आपका blue color में on हो जाएगा setting आपकी enable हो जाएगी ठीक है अब यह देखे setting कैसे काम करेगी ध्यान रखे कि setting आपकी सिर्फ दो ही जगे पे काम करेगी एक तो आपके mobile phone की home screen home screen के किसी भी page पे आप इसे use कर सकते setting को देखे कैसे यह देखे phone को हाथ में पकड़ना और इस तरही की शेक करना है तो इसे क्या होगा आपके phone की जो flashlight है on हो जाती ठीक है तो यहाँ पर आप अपने mobile phone की home screen पर इसे use कर सकते हैं किसी भी page पे इस तरहीं से सिर्फ phone को हाथ में पकड़के ही लाना है ठीक है अब इसे यह पर जो है दूसरा यह तो होगी पहली home screen आप दूसरा आपके mobile phone की lock screen है जो lock screen होती है यहाँ पर आपको अपने phone को हाथ में पकड़ना है और इस तरह की से shake करना है तो इससे क्या होगा आपके phone की flashlight on हो जाएगी ठीक है तो इस setting जो है इस तरह की से पेज में आपको सबसे उपर इस search icon का option select करना है और यह आपको search बार में setting का name आपको type करना है shake to turn on flashlight इस तरह की से तो आपको नीचे की side यह option show हो जाएगा इस तरह की से जब यह option show हो जाएगा ना इससे आपको select करना है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जाएगा और इस तरह की से highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक short कर तरह का भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में